बहुत बहुत मुबारक सर, हम आपसे मिल रहे हैं आज़ादी के सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे के मौके पर। आपका गाना भी आया है और एक और तिरंगा जो आने वाला है, लोग बहुत ही तारीफ़ कर रहे हैं। क्या कहेंगे आप सर एंड कैसे देखते हैं सर आप?
जी, सारे भारतवासियों को मैं हमारे पिछहत्तरवें स्वाधीनता दिवस की पहले तो शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं, अभिनंदन करता हूं। आज़ादी के अमृत महोत्सव की पावन बेला पर हर घर तिरंगा ये आवाहन किया है हमारे लाडले, हमारे लोकप्रिय प्रधानमंत्री जी ने, हमारे लोकप्रिय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने, श्री नरेंद्र मोदी जी ने ये बोला है कि ऐ मेरे देशवासियों, पिछहत्तर वर्ष जो हैं ये ग्लोरी के हैं, ये वैभव के हैं, ये खुशियों के हैं, प्रसन्नता के हैं, ये आनंद के हैं, मंगल गान इसमें करना है लोगों को। तो हर घर तिरंगा ये बोलकर बोल रहे हैं हमारे बड़े कि जो भी भारतवासी अपने राष्ट्र को प्यार करता है, घर से लेकर दफ्तर से लेकर आंगन से लेकर संस्थान तक, वो उसको ये अधिकार है कि वो अपना झंडा फहरा सकता है, तिरंगा। तो ये कितना प्यारा समय आया है। पहले तो कितनी प्रोटोकॉल और गाइडलाइंस होती थी कि हर कोई अपने घरों पे झंडे नहीं फहरा सकते, लेकिन पिछहत्तरवें आज़ादी के इस दिवस को देखो, हमारे प्रधानमंत्री जी ने, हमारी सरकार ने, हमारे देशवासियों ने किस रूप में ये बताया कि ऐसे सेलिब्रेट करो आप। और हक भी है ये सेलिब्रेट करने को, ये उत्सव मनाने का पूरा अधिकार इसलिए है क्योंकि पिछहत्तर वर्ष में मेरे देश ने काफ़ी उतार चढ़ाव देखे, लेकिन आज मेरा देश जहाँ खड़ा है, जिस स्तर पर खड़ा है, जिस प्रतिष्ठा पर खड़ा है, वो सेलिब्रेट करने योग्य है, वो उत्सव मनाने योग्य है। तो वो अब हो रहा है। और हम लोगों ने कल ही यानी कि ट्वेल्थ को एक गाना रिलीज़ किया है। उस गाने के रिलीज़ के पीछे भी मैं आपको बताऊं, दो बहुत ही अच्छे व्यक्तियों के नाम लूँगा, Chetan and Aditi, Chetan Walunj and Aditi Bhosle Walunj. ये पुणे के दो युवा स्टार्टअप इन्होंने शुरू किया था साहब, एंटरप्रेन्योर हैं, और इनको बेस्ट स्टार्टअप के लिए प्रधानमंत्री जी ने सम्मानित भी किया हुआ है। तो इन्होंने अपने उत्तरदायित्व निभाते हुए कि हाँ, जो हम कर रहे हैं वो लाखों युवाओं को उससे कैसे प्रेरित किया जाए, एक नया एंथम बनवाया हमसे, हमें भी उसमें जोड़ा। उसका नाम है यस I pledge anthem, है हौसला है जुनून। और इस गाने की चारों ओर धूम मची हुई है। ये गाना बहुत ही सामान्य उस पर अवेलेबल है हमारे यूट्यूब चैनल पर भी, तो आप कृपया सुन सकते हैं। और सारे जितने भी डिजिटल स्टोर्स भारत में क्या पूरी दुनिया में हैं, सब पे उपलब्ध है जी।
स्पॉटिफाई से लेकर आईट्यून से लेकर अमेज़न से लेकर जितने भी नाम आए हैं डिजिटल स्टोर्स के, सब पर ये गाना उपलब्ध है। है हौसला, है जुनून, कैलाश खेर बटन दबाइएगा, आपको वो पॉपअप करके दिखेगा। और फोर्टीन्थ की इवनिंग को, यानी पंद्रह अगस्त की पूर्व संध्या पर, जब राष्ट्रपति जी का भाषण हो रहा होगा, तब हमारा एक नया गाना भी आ रहा है, जिसको पहले से ही गृह मंत्री जी ने सुनकर हमें आशीर्वाद दिया और बोला, वाह, what a beautiful song. गृह मंत्री जी ने सुना, बी एल संतोष जी ने, जो हमारे महामंत्री संगठन के हैं, उन्होंने सुना, बहुत आशीर्वाद दिया। तो इस प्रकार से ये गाना हमारे यूट्यूब पर ही ये आएगा फोर्टीन्थ की शाम को। तो हम फिफ्टींथ का इंतज़ार ही नहीं कर रहे हैं, क्योंकि लोगों ने हमें, हमारे जितने भी जानकार हैं, उन्होंने सुन सुनकर गाना ऐसा जोश भर दिया हमें कि सर जल्दी से रिलीज़ करो, जल्दी से रिलीज़ करो। तो हम जल्दी से वो रिलीज़ कर रहे हैं। गाने का नाम है तिरंगा। जहाँ हमारी है तिरंगा तिरंगा, मन हिमालय तन शिवालय, प्राण बन के बहती गंगा, तिरंगा तिरंगा।
सर आपका कॉन्सर्ट भी होने वाला है पंद्रह अगस्त।
और कॉन्सर्ट हमारा हो रहा है जयपुर में पंद्रह अगस्त के दिन। आप हैरान हो जाइएगा, ऐ मेरे भारत, गर्व के पल हैं, गदगद होने के, उमंगित होने के, तरंगित होने के पल हैं कि परमवीर चक्र से सम्मानित सैनिकों के परिवारों को बुलाया गया है और हमारे और सैनिकों के परिवारों को बुलाया गया है। पचास हजार से भी अधिक हमारे सैनिक परिवारों के मध्य Kailash Kher and Kailasa live in concert. Concert का नाम है स्वराज। ये होगा जयपुर में और आपके आशीर्वाद से आपका कैलाश खेर भारत के गीत गाएगा, आपके गीत गाएगा, उमंगों के गीत गाएंगे हम और तरंगों के गीत गाएंगे। हमारे तो रोमांटिक वाले गाने भी जो हैं वो भी भगवान से जुड़े होते हैं। तुझे जीत जीत हारूं, ये प्राण प्राण वारूं, ऐसे मैं निहारूं, तेरी आरती उतारूं, तू धरे जहां पाँव तो मुस्काए ये धरती, मारी बिनती सुन लो आन मारे भगवान। आरती, भगवान, मंदिर, पुजारन, ये शब्द तो हमारे रोमांटिक गानों में होते हैं मेरे भारतवासियों। जबकि जब हम पदार्पण हम लोगों का हुआ था इस क्षेत्र में, मुंबई में, उन दिनों तो कांटा लगा चल रहा था। Thank God उन्हीं दिनों में ये वाले आए, तुझे जीत जीत हारूं, ऐसे मैं निहारूं, तेरी आरती उतारूं। तो इस तरह के गानों में स्वराज में हम जयपुर में Kailash Kher and Kailasa live in concert 15 अगस्त को। और ऐ मेरे भारतवासियों, ऐ मेरे विश्ववासियों, भारत का नाम लेकर, भारत का गौरव लेकर, गर्व लेकर हम न्यूयॉर्क जा रहे हैं 17 तारीख की रात को। वहाँ इंडिया डे परेड, यानी जब हमारे स्वाधीनता दिवस की वहाँ भी परेड हो रही है, और वहाँ पर भी हमारे आज़ादी की अमृत महोत्सव की पावन बेला पर दो बड़े कार्यक्रम हो रहे हैं। क्या हो रहे हैं? हज़ारों झंडे लहराएंगे, वो अल्लू अर्जुन साहब खड़े होंगे उसमें चीफ गेस्ट बनकर, और हज़ारों डमरू बजेंगे। तो दोनों event Guinness book of world record में स्थापित होने की तैयारी हो रही न्यूयॉर्क में। तो झंडे के सामने मुख्य अतिथि हैं अल्लू अर्जुन जी, और डमरू के सामने डमरू लेकर हम खड़े हैं आपके अपने कैलाश खेर। तो ऐ मेरे भारतवासियों, कृपया आशीर्वाद दीजिए, प्यार दीजिए और मुस्कान दीजिए अपनी, और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, और स्वाधीनता दिवस की अनंतो अनंत शुभकामनाएं।